कैंट पुलिस ने चार गड्डीबाजों को गिरफ्तार किया है, जिसके संबंध में कैंट थाना प्रभारी शशि भूषण राय ने बताया कि मुखबिर की सूचना पर सिंगड़िया तिराहे के पास से चार अभियुक्तों को गिरफ्तार किया गया है, जिसकी पहचान करण डोम पुत्र जितेंद्र डोम निवासी महुआ तिराहा शिवपुर शाहबाजगंज थाना गुलहरिया जनपद गोरखपुर, दूसरा रोहित पुत्र अनिल निवासी मिलेनियम सिटी आवास के पानी के टंकी के पास थाना चिलुआ ताल जनपद गोरखपुर, तीसरा राज वर्मा पुत्र राजू वर्मा निवासी ग्राम मानीराम थाना चिलुआ ताल जनपद गोरखपुर, चौथा शनि पुत्र अनिल निवासी मानीराम सिकटौर थाना चिलुआ ताल जनपद गोरखपुर के रूप में हुई है, जिनके पास से चोरी के जेवरात रुपया व एक किलो सात सौ ग्राम अवैध गांजा बरामद किया गया है। कैंट थाना प्रभारी ने कहा कि 6 मार्च को सिंगड़िया थाना कैंट निवासी 60 वर्षीय महिला जो गिरधरगंज बाजार से घरेलू सामान खरीदकर आ रही थी, उनको बहला फुसलाकर उनके जेवरात, मोबाइल व रुपयों को चुरा लिए थे, जिसके प्रार्थना पत्र पर थाने में मुकदमा पंजीकृत हुआ था। कैंट थाना प्रभारी ने बताया कि गिरफ्तार अभियुक्तों ने पूछताछ में बताया कि हम लोग ऑटो में बुजुर्ग व महिलाओं को बहला फुसलाकर बैठाकर उनके जेवरात व पैसे निकलवा लेते हैं तथा चोरी कर लेते हैं और हम लोग कागज़ की गड्डी बनाते हैं तथा उसके ऊपर व नीचे असली नोट लगाकर लोगों को बहला फुसलाकर उनके पास से रुपयों को लेकर उनके पास यही गड्डी देकर चले जाते हैं। थाना शाहपुर क्षेत्र में हम लोगों ने एक गाड़ी में बैग से छियासी सौ रुपये चुराए थे। हम लोग अवैध गांजा भी व्यापार करते हैं। हम लोग थाना कोतवाली व थाना शाहपुर में भी ऐसी घटना को कर चुके हैं। कल हम लोग पैडलेगंज से वी पार्क के बीच में दो महिला से उनके जेवरात बहला फुसला कर ले लिए थे, जिससे आज हम लोग यही जेवरात व गांजा बेचने जा रहे थे कि आप लोगों द्वारा पकड़ लिया गया। उन्होंने कहा कि अभियुक्तों को गिरफ्तार कर जेल भेज दिया गया है। गिरफ्तार करने वाली पुलिस टीम में कैंट थाना प्रभारी शशि भूषण राय, वरिष्ठ उप निरीक्षक मनीष कुमार यादव, इंजीनियरिंग कॉलेज चौकी प्रभारी अमित चौधरी, कांस्टेबल वैभव श्रीवास्तव, संजय यादव, जयप्रकाश यादव, राकेश सिंह शामिल रहे।
बढ़ते रहिए, बढ़ो बढ़ो, बीच वाला बढ़ो, दाढ़ी वाला। बढ़ते रहिए।